तो हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ jio finance एक ऐप लॉन्च हो चुका है जियो की तरफ से। अगर आप एक zero balance account को ओपन करना चाहते हो jio payments bank में, तो उस ऐप के ज़रिए आप बिल्कुल आसान तरीके से ओपन कर पाओगे। पहले माई जियो ऐप के थ्रू आप जी zero balance account open करते थे jio payments bank का, लेकिन उस जो माई जियो ऐप था उसमें काफ़ी प्रॉब्लम आती थी, काफ़ी चीज़ें मतलब कि केवाईसी के टाइम प्रॉब्लम आती थी। वहाँ जब वहाँ पर वीडियो केवाईसी करने जाते थे तो बहुत लंबी लाइन लगानी पड़ती थी, पचास लोगों के बाद नंबर आता था, नंबर आने के बाद भी वीडियो केवाईसी कनेक्ट नहीं होती थी। लेकिन jio finance app जो लॉन्च हुआ है उसकी मदद से आप एक zero balance account, वो भी एक वर्चुअल डेबिट यानी कि वर्चुअल एटीएम कार्ड के साथ ओपन कर पाओगे, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से, जो कि आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं और साथ में अकाउंट ओपन करके दिखाऊंगा भी। तो आपको पूरी video अच्छे से देखनी है और आपको समझना है, आपको देखना है, क्योंकि इसके बाद जब आप video देख के जाओगे तो आप खुद से अकाउंट ओपन करोगे तो हर एक चीज़ आप अच्छे से देखिएगा, तभी आप अकाउंट अच्छे तरीके से ओपन कर पाओगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के लिए मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं।
तो हेलो दोस्तों, मैं अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे आ चुका हूँ फ्रेंड। अब मैं आपको बताने वाला हूँ jio payments bank में अकाउंट ओपन कैसे करोगे एक zero balance. तो उसके लिए जियो ने एक ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है jio finance. इस ऐप का लिंक video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, उस पर क्लिक करके डाउनलोड डाउनलोड कर लीजिएगा। जब आप इसे फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके ओपन करोगे, मैं अभी जो अकाउंट ओपन करने का प्रोसेस है इसी ऐप के थ्रू बताने वाला हूँ, जो कि काफ़ी सिंपल और आसान होगा। जब आप इसे फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके ओपन करोगे तो इंटरफेस कुछ इस तरीके से आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, ऊपर देखिए स्किप का ऑप्शन दिखेगा, स्किप भी कर सकते हो, और लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा, लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा और यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन कर लीजिएगा। जो मोबाइल नंबर डालोगे उस पर ओटीपी भेज दिया जाएगा, वो ओटीपी अलाउ करते ही यहाँ पर फिल हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लॉक लगाने के लिए बोल रहा है, तो लॉक मैं बाद में लगाऊंगा, स्किप कर दूंगा। नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फिर से अलाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पे इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। अब आपको देखिए क्या करना है, zero balance account open करना है jio payments bank में। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैंक अकाउंट का, ये जो दिख रहा है ना, तो आपको क्या करना है, बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अलाउ वाले बटन पे क्लिक करके अलाउ कर दीजिएगा। यहाँ पे परमिशन देने के बाद आपके जो मोबाइल नंबर है उससे वेरिफिकेशन होगा। सिम वन या सिम टू से वेरीफाई करना चाहते हो वो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लीजिएगा। उसके बाद प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। टाइमर स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा वेट करिएगा। आपके नंबर से वेरीफाई हो चुका है इस तरीके से।
अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है गेट ए सेविंग अकाउंट। यहाँ पर jio payments bank यहाँ पर ऊपर हुआ है, ऊपर लिखा हुआ मिल जाएगा और नीचे आपको दिख जाएगा गेट सेविंग अकाउंट। यहाँ पर कुछ नीचे इंटरफेस दिखेंगे। यहाँ पर देखिए jio payments bank इस तरीके से, थोड़ा सा मैं बैक आके आपको अच्छे से दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए कुछ इंटरफेस, यहाँ पे वॉलेट है, गेट ए वॉलेट, यहाँ पर कई ऑप्शन आपको दिख जाते हैं। ओपन करने के लिए आपको गेट सेविंग अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। इस अकाउंट में जो भी बैलेंस रख, रखोगे उस पर 3.5 का इंटरेस्ट मिलेगा। आपका मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करके ओटीपी के जरिए टू स्टेप वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लीजिएगा। ओटीपी आने के बाद आपका जो वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आपको जीमेल आईडी डालनी है, जीमेल आईडी डाल के नीचे प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करना है। जो जीमेल आईडी डालोगे उस पर, उस जीमेल आईडी पे ओटीपी भेज दिया जाएगा। वो ओटीपी आपको वहाँ पे डालना पड़ेगा। जैसे ही ओटीपी डालोगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को I accept करके क्लिक कर देना है। अब आपके सामने यहाँ पर देखिए इस तरीके का ऑप्शन देखने को
जब आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाता है, फिर उसके बाद देखिए ऊपर जो लिखा है सेविंग अकाउंट जिस पे एटीएम कार्ड बनाया गया है, अगर आप उस पर क्लिक करते हो जिस पे ऑलरेडी क्लिक है, जो वहाँ पर राउंड सर्कल आपको दिख रहा होगा जो ऑलरेडी क्लिक है, अगर आप उस पर क्लिक रहने ही देते हैं, डायरेक्ट प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करते हो तो वो एक zero balance account है, उसमें आपको एक प्लेटिनियम डेबिट कार्ड आपको मिल जाएगा। अगर आप नीचे वाले पे क्लिक करते हो, जो नीचे वाला है J P B saving account without debit card, अगर आप उसके ऊपर क्लिक करते हो तो ये भी एक zero balance account है, लेकिन आपको इसमें कोई भी एटीएम कार्ड नहीं मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं, मुझे एटीएम कार्ड तो नहीं चाहिए। अगर आपको एटीएम कार्ड चाहिए तो आप ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए, मुझे नहीं चाहिए तो मैंने नीचे वाला ऑप्शन पे क्लिक करके प्रोसेस किया है। अगर आपको चाहिए तो ऊपर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करिए, उसके बाद प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करिएगा। ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए।
बटन पे क्लिक करिएगा। जैसे क्लिक करोगे पैन कार्ड नंबर डालिएगा, आधार कार्ड का नंबर डालिएगा और जनरेट ओटीपी पर क्लिक करिएगा नीचे। चलिए मैं फटाफट डाल लेता हूँ। जैसे जनरेट ओटीपी पर क्लिक करोगे उसके बाद ये वाला ऑप्शन आएगा, सेंड ओटीपी पर क्लिक करिएगा। उसके बाद जो आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी भेज दिया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर डाल के नीचे वेरीफाई एंड प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करिएगा। ओटीपी यहाँ पर वेरीफाई सक्सेसफुली हो चुका है। आपके आधार कार्ड से यहाँ पर सारी डिटेल्स ले ली गई है, यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरीके से। अब आपको क्या करना है, नीचे देखिए प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करिएगा। जैसे ही प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करोगे यहाँ पे लोडिंग लेना स्टार्ट होगा, थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा आपको।
अब यहाँ पर लेट्स वेरीफाई योर आइडेंटिटी, आपकी जो आइडेंटिटी उसे वेरीफाई किया जाएगा। यहाँ पर लिखा fast and easy security and privacy, तो आपको गेट स्टार्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पर सेल्फी टिप्स, आपको एक सेल्फी देना है। सेल्फी देने के लिए प्रोसीड टू टेक सेल्फी वाले बटन पे क्लिक करिएगा। अब यहाँ पर ग्रांट परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे परमिशन देने के लिए ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा, फिर से फर्स्ट वाले ऑप्शन पे जैसे परमिशन दे देंगे इस तरीके से कैमरा आपके सामने। सेल्फी लेते टाइम अगर जो रेड लाइट मतलब रेड बाउंड्री लाइन जलेगी तो फ़ोटो सही नहीं है। जब तक ग्रीन बाउंड्री लाइन नहीं जलेगी तब तक फ़ोटो को क्लिक मत करिएगा। जैसे ग्रीन लाइन आ जाएगी फ़ोटो क्लिक करके अपलोड कर दीजिएगा। अब यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि आप शादीशुदा हो यहाँ पे, तो इस यहाँ पर आप अपना स्टेटस बता सकते हो। मैं यहाँ पर अभी सिंगल हूँ, आप अपने हिसाब से बता दीजिएगा। आपके फादर का नाम यहाँ पर डाल दीजिएगा, जो आपके फादर, जो आपके पैन कार्ड पे आपके फादर का नाम होगा। जो भी नाम डालोगे बिल्कुल अच्छे से डालेगा, स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, नहीं तो वीडियो के वाई सी यहाँ पर करने में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पर देखिए फादर का लास्ट नेम डालना है, मदर का फर्स्ट नेम और मदर का लास्ट नेम डालने के बाद प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करिएगा। चलिए मैं फटाफट डाल लेता हूँ यहाँ पे। डालने के बाद उसके बाद ऑक्यूपेशन में आपको यहाँ पे क्लिक करना है एरो पे और आपको बताना है कि आप क्या करते हो, स्टूडेंट हो, सेल्फ एम्प्लॉय हो, होम मेकर, अदर फार्मर हो, प्राइवेट सेक्टर में सर्विस है, गवर्नमेंट सेक्टर में, जो भी आप करते हो आप अपने हिसाब से बता दीजिएगा। अगर आप घर पे बिजनेस वगैरह करते हो तो सेल्फ एम्प्लॉय वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अगर आप पढ़ाई वगैरह करते हो तो स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे। तो मैं यहाँ पे स्टूडेंट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर सोर्स ऑफ इनकम पूछ रहा है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, सेविंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। सेविंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपसे पूछ रहा है कि आप साल की कितनी कमा लेते हो, तो इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर स्टूडेंट मैं हूँ तो मैं ज़्यादा कहाँ, यहाँ पर जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है अप टू फिफ्टी के ये मैंने डाल दिया है और यहाँ पर इस वाले बॉक्स पे क्लिक करना है आपको। जब तक नहीं क्लिक करोगे तब तक प्रोसीड का बटन नहीं आएगा। प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पर ऐड ए नॉमिनी का ऑप्शन आएगा। आप नॉमिनी को ऐड करना चाहते हो तो ऐड नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे। अगर आप नहीं करना चाहते हो तो स्किप फॉर नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे। तो मैं नॉमिनी को बाद में ऐड करूँगा तो मैं स्किप फॉर नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैंने क्लिक किया यहाँ पे एक बार मेरे सामने पूरी डिटेल्स यहाँ पर दिखा दी जाती है। आप अपनी डिटेल्स को पूरे अच्छे तरीके से चेक कर लीजिए, आपका सही है या गलत है। अगर गलत है तो एडिट वाले बटन पे क्लिक करके चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मेरा सब कुछ परफेक्ट है तो मैं यहाँ पर सबमिट वाले बटन पे क्लिक करूँगा। सबमिट वाले बटन पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी करने के लिए बोला जाएगा। तो वीडियो केवाईसी में सबसे पहले देखिए आपको क्या करना पड़ेगा।
आपका जो है use a front facing camera on होना चाहिए, जो आपका मोबाइल का है कैमरा ठीक ठाक होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए, जहाँ भी आप वीडियो केवाईसी करोगे उस रूम में या जहाँ पर लाइटिंग जो लाइट वगैरह आती है वो परफेक्ट आनी चाहिए ताकि आपका चेहरा अच्छे से दिखे। अब यहाँ पर आपके पास ओरिजिनल आपका जो पैन कार्ड है वो होना चाहिए, जेरोक्स कॉपी नहीं चलेगी, टू कॉपी नहीं चलेगा, एकदम ओरिजिनल पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए। और जो आपका इंटरनेट है वो बिल्कुल सही से चलना चाहिए। ऐसी जगह आप जाके केवाईसी करिएगा कि वीडियो केवाईसी करते टाइम इंटरनेट की प्रॉब्लम ना आए, जो नेटवर्क है वो अच्छे से पकड़ा रहे और आपकी केवाईसी कंप्लीट पूरे अच्छे तरीके से हो जाए। आप देखिए यहाँ पर सब कुछ परफेक्ट हो गया। Start call with an agent, तो अब आपको
नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करने पर अभी वीडियो केवाईसी होगी, लेटर वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो बाद में वीडियो केवाईसी कर सकते हो। चलिए मैं नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करता
हूँ यहाँ पे। अब यहाँ पर वीडियो केवाईसी के लिए परमिशन मांग रहा है, तो मैं यहाँ पर परमिशन दे दूंगा।
परमिशन देने के लिए ग्रांट परमिशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। परमिशन यहाँ पर तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट नंबर मेरा है तो पहले ही मेरा नंबर आ जाएगा यहाँ पे इतने टाइमिंग के अंदर में। अगर यहाँ पर 50 या 40 नंबर है तो उतने लोगों की केवाईसी करने के बाद मेरा नंबर आएगा। सबसे पहले आपको एक चीज़ और मैं बताना भूल गया था, आपको एक वाइट पेपर आपके साथ होना चाहिए, हो सकता है सिग्नेचर वगैरह कराया जाए, एक पेन भी रख लीजिएगा। अब वेट करते हैं यहाँ पे।
तो देखिए यहाँ पर वीडियो केवाईसी स्टार्ट हो चुकी है, एजेंट कॉल रिसीव कर चुके हैं। अब यहाँ वीडियो केवाईसी पे कुछ आपसे पैन कार्ड और यहाँ पे स्क्रीन पे कुछ नंबर चलेंगे उसके बारे में बताना होगा। तो चलिए वीडियो केवाईसी कंप्लीट होने के बाद आपसे मिलते हैं। यहाँ पे जो जो चीज़ें यहाँ पर वीडियो केवाईसी में आपसे पूछी जाएगी वो मैं वीडियो के आखिरी में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप कहीं पर भी मत करिएगा। तो चलिए तब तक वीडियो केवाईसी होती है तब तक वेट करते हैं।
तो देखिए यहाँ पर जो वीडियो केवाईसी वो कंप्लीट सक्सेसफुली हो चुकी है। वीडियो केवाईसी में जब आप वीडियो केवाईसी स्टार्ट करोगे तो आपके डिस्प्ले पे सबसे पहले मतलब सबसे पहले देखिए आपका जो मतलब कि मोबाइल नंबर है वो आपसे पूछा जाएगा जो आपने यहाँ पर डाला था। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा यहाँ पे स्क्रीन पे नंबर भेज दिए जाएंगे। फिर आपसे पूछा जाएगा बिना किसी के हेल्प लिए उस नंबर को बस आपको देखना होगा और बोल के बताना होगा सामने वीडियो केवाईसी में। उसके बाद वीडियो केवाईसी जब आप करोगे तो आपके आजू बाजू किसी की आवाज़ नहीं आनी चाहिए, नहीं तो वीडियो केवाईसी रद्द कर दी जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपका जो बैक कैमरा है वो सिर्फ वही लोग एक्सेस कर पाएंगे, यानी बैक कैमरे को चालू कर पाएंगे जब चाहेंगे। तो जब आपका पैन कार्ड का फ़ोटो खींचा जाएगा तब वो लोग बैक कैमरा को ऑन करके फ़ोटो कैप्चर कर लेंगे। उसके बाद आपकी एक सेल्फी फ़ोटो भी वो लोग क्लिक करेंगे, तो आपको अपना जो फेस है वो बिल्कुल सीधा रखना है और वहाँ पर एक लोगो बन के आ जाएगा, उस फेस वाले लोगो में परफेक्ट अपने फेस को रखना है, तभी आपका फ़ोटो कैप्चर हो जाएगा।
अब यहाँ पर देखिए आपको इतनी ही वीडियो केवाईसी में इतनी चीज़ों का ध्यान रखना है। तो मैं आशा करता हूँ आप ये वीडियो देखने के बाद अपने मोबाइल से एक zero balance account को ओपन कर पाओगे jio payments bank में, तो jio finance app के थ्रू। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो लाइक करना मत भूलिए। मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जब वीडियो केवाईसी कंप्लीट होगी तो आपका अकाउंट कुछ ही मतलब 12 से 24 घंटों में ओपन हो जाएगा चालू। यहाँ पर आप ट्रांजैक्शन वगैरह कर पाओगे। तो चलिए मैं यहाँ पे अब बैक आ जाता हूँ, मिलते हैं।